Hello guys, welcome back to new video. So आज जो गाइज हम mpl पर 101 pool rummy प्ले करने वाले हैं। एंड गाइज ये गेम प्ले भी इतना टेंस होने वाला है ना, क्योंकि यहाँ पे फोर प्लेयर तो इजी हेलमेट हो जाएंगे, लेकिन वन बी वन में ना टेन राउंड्स लगने वाले हैं। सो मैं पहले ही बता रहा हूँ कि वीडियो जो काफ़ी लॉन्ग होने वाली है एंड इंटेंस होने वाली है। सो हम जो है टेन राउंड तक विन कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते, सो ये जानने के लिए आपको पूरा वीडियो को एंड तक वॉच करना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब करके जाना। ओके सो गाइस बात कर लेते हैं फर्स्ट राउंड की। हमारे पास देख सकते हो फर्स्ट राउंड में ही कुछ खास अच्छे कार्ड है नहीं, ओनली सिंगल जोकर था और प्योर सिक्वेंस भी नहीं थी। सो हम इस वजह से ड्रॉ भी कर देते हैं। वैसे यहाँ पे टू प्लेयर तो पहले से प्ले कर रहे थे, अब यहाँ पे लेफ्ट और सेकंड लेफ्ट और डीलर का हमको पता है नहीं कि ये प्ले करेंगे या फिर नहीं। अब देखो यहाँ पे फोर प्लेयर प्ले कर रहे हैं, अब डीलर ही प्ले करेगा तो हो जाएंगे फाइव प्लेयर। सो अगर आप रिस्क लेने का ट्राई करते हो तो आप जो है सबसे बड़ी गलती कर रहे हो, क्योंकि देखो आप फाइव प्लेयर एक्टिव हैं तो अगर आपकी प्योर सिक्वेंस नहीं होती तो भाई लग गए ना डायरेक्ट एटी पॉइंट। खैर कोई नहीं, हम इसी के साथ करते हैं बैट स्किप। देखते हैं यहाँ पे गाइज इन पांचों बंदों में से कौन डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइज यहाँ पे राइट प्लेयर जो है डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ देख सकते हो बंदों के पॉइंट टू फोर्टीन और डीलर के थ्री पॉइंट लगे हैं। लेकिन जो हमारे लेफ्ट में बंदा बैठा है इस बंदे के साथ गलत सीन हो गया, इस बंदे के डायरेक्ट फिफ्टी एट पॉइंट लग चुके हैं, क्योंकि इस बंदे की प्योर सिक्वेंस नहीं हो पाई, बैड लगता है इस बंदे का। चलो कोई नहीं, अगेन गाइस कार्ड रिसीव्ड हो चुके हैं एंड इस बार गाइस अगेन मुझे लगता है कि मुझे ड्रॉ भी करना पड़ेगा। वैसे यहाँ पे डायमंड में एस आ जाए तो प्ले कर सकते हैं, या फिर क्लब में एट डिस्कार्ड करेगा बंदा तो, क्योंकि फिर एस का सेट नहीं होने के चांसेस रहेंगे। लेकिन भाई ये बंदा तो खुद ओपन ऐसे कार्ड पिक कर रहा है, तो हम तो भाई ड्रॉप ही करेंगे, रिस्क लेने का चांस फिर बनता है नहीं, क्योंकि जिस हिसाब से ये बंदा टाइम लगा रहा है मुझे तो लगता है कि इस बंदे पास काफ़ी अच्छे कार्ड है। सो हम करते हैं ड्रॉप एंड यहाँ पे फिफ्टी एट पॉइंट वाला बंदा ओके ये तो प्ले करेगा ही, क्योंकि बंदा जो है फर्स्ट एड हो चुका होगा कहीं ना कहीं। जब आपके फर्स्ट राउंड में इतने पॉइंट लगते हैं ना तो बंदे को ऐसा लगता है कि भाई अब मुझे प्ले करना ही चाहिए, चाहे कैसे भी कार्ड आए ना बंदा ज़रूर प्ले करेगा, क्योंकि अगर प्ले नहीं करेगा तो उसके जो है ड्रॉप करके के हंड्रेड के अराउंड पॉइंट हो जाएंगे तो उसके विनिंग चांसेस कम हो जाएंगे। सो ये बंदा यही सोचा होगा कि अगर मैं डिक्लेयर करूँगा तो मेरे मतलब हमारे जितने पॉइंट ये इंक्रीज़ कर सकता है, इक्वल कर पाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ना right player only second time में डिक्लेयर कर देता है और बंदों के दे सकते हो पॉइंट। सेकंड लेफ्ट प्लेयर के लग चुके हैं फोर्टी सेवन पॉइंट और जो फिफ्टी एट पॉइंट बंदा था ये तो डायरेक्ट ही एलिमिनेट हो चुका है। और डीलर के भाई इस बंदे के भी कितने कम पॉइंट लगे हैं देखो भाई साहब, ओनली ट्वेंटी टू पॉइंट लगे हैं। क्या भाई किस्मत है इस बंदे की।
लेकिन भाई इस बंदे के लिए हमें दिक्कत है, क्योंकि ये बंदा अब प्ले करेगा तो मज़ा, क्योंकि अब हमारे पास अच्छे कार्ड आए हैं थोड़े, लेकिन अभी भी हमको जो है वैलिड कार्ड चाहिए। ओके हर्ट क्वीन आई भाई, हर्ट क्वीन के लेटर कोई कार्ड भी नहीं है। अब कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करें? किंग जे जे ही डिस्कार्ड कर देते हैं। वैसे कोई सा भी कार्ड डिस्कार्ड करेंगे तो कोई पता नहीं बंदा पिक करेगा या फिर नहीं। ओके टू प्लेयर ड्रॉप कर चुके हैं और थर्टी सिक्स पॉइंट बंदे ने देखो ओपन ऐसे कार्ड पिक कर लिया। अब डीलर मैं सोच रहा हूँ कि ड्रॉप कर देगा तो भाई सही रहेगा, क्योंकि हमारी वन we one situation रहेगी। लेकिन नहीं भाई, ये बंदा ही प्ले करने लग जाता है। अब इस बंदे ने किंग डिस्कार्ड किया है, सो किंग पिक करें क्या? वैसे किंग का सेट रेंज हो जाएगा, पिक कर ही लेते हैं। एंड हर्ट क्वीन डिस्कार्ड करते हैं अब। लेकिन अभी भी हमारे पॉइंट देखो ट्वेंटी एट हैं। ओ भाई साहब, ये बंदा भी किंग डिस्कार्ड कर रहा है, मतलब कि इसको फॉलो कर रहा है और ये बंदा किंग पिक कर लेता है खुद ही। ये डिस्कार्ड कर रहा है और हमारे पास गाइस जो है नाइन सॉरी जोकर आ चुका है। सो हम हर्ट में नाइन डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि बंदे ने क्वीन पिक नहीं की थी तो नाइन पिक क्या ही करेगा। लेकिन नहीं भाई, नाइन भी पिक कर लेता है। अब देखो नाइन पिक किया और हर्ट जे डिस्कार्ड किया, यानी कि ये बंदा सेट रेंज कर रहा है नाइन का, और ये बंदा देखो टेन डिस्कार्ड कर रहा है, जो कि हमारे पास पहले से ही है भाई। नाइन ही डिस्कार्ड कर देता तो क्या ही हो जाता तेरा। खैर कोई नहीं, हमारी बार जो है गाइज क्लोड से क्वीन आ जाती है, सो हम सीक्वेंस नहीं करके सेवन के साथ फाइनली डिक्लेयर कर देते हैं। और बंदे देखो कितने कितने पॉइंट से लॉस हुए हैं। जो सेकंड राइट प्लेयर है ना, ये बंदा तो ओनली फोर पॉइंट से लॉस हुआ है और डीलर ट्वेंटी थ्री। चलो ये हमारे लिए थोड़ा सा एडवांटेज है, क्योंकि इस बंदे के ट्वेंटी थ्री पॉइंट तो लगे हैं ना कम से कम। और मैंने तो बोला था ना जो थर्टी सिक्स पॉइंट वाला बंदा था वो नाइन का सेट नहीं कर रहा है, वो बंदा नाइन का सेट ही नहीं कर रहा था। चलो कोई नहीं, अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं। इस बार तो गाइस हमारे पास बहुत ही कार्ड गंदे हैं, मतलब कि वैलिड है ही नहीं इतने कि हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो पाए। सो ओवरऑल हमको ड्रॉप ही करना पड़ेगा। अब देखते हैं कितने प्लेयर प्ले करते हैं। ओके टू प्लेयर ड्रॉप कर चुके हैं। फोर्टी पॉइंट वाला बंदा देखते हैं। ओके इस बंदे ने तो भाई ओपन ऐसे कार्ड पिक किया है। ट्वेंटी थ्री पॉइंट वाला बंदा देखते हैं प्ले करेगा या फिर ड्रॉप। भाई प्ले करेगा या फिर ड्रॉप, कोई समझ नहीं आती बंदों की क्या ही करते हैं। अगर प्ले करना है तो प्ले करो, ड्रॉप करना है तो ड्रॉप करो, पता नहीं क्या ही सोचते रहते हैं। या तो ये बंदा जानबूझ कर टाइम आउट करेगा, मुझे लगता है ऐसा।
भाई साहब इतना टाइम कौन लगाता है। देखो अब जाके ड्रॉप किया। सो हम भी करते हैं ड्रॉप एंड देखते हैं इस बंदे के कार्ड, या फिर ये बंदे ने ब्लफ ट्राई किया होगा, मुझे लगता है ब्लफ ही ट्राई किया था। ओनली सिंगल जोकर था और एक बंदे के पास टू जोकर थे, उस बंदे ने पता नहीं क्यों ही ड्रॉप कर दिया। खैर कोई नहीं, क्या ही कर सकते हैं। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं। इस बार तो गाइस हमारे पास कार्ड तो ठीक ठाक ही हैं, लेकिन जोकर नहीं है तो भाई क्या ही करेंगे इन कार्ड्स का। मतलब ये जोकर ही नहीं आ रहे, क्या ही बोला जाए। खैर कोई नहीं, अगेन करता है पड़ेगा ड्रॉप। अब फोर्टी थ्री पॉइंट वाला बंदा क्या पता प्ले करे शायद। ओके ये प्ले कर रहा है, क्योंकि हो सकता है बंदे के पास अच्छे कार्ड हो। खैर कोई नहीं, हम करते हैं ड्रॉप एंड इसी के साथ करते हैं बैट स्किप, क्योंकि यहाँ पे डीलर और फोर्टी थ्री पॉइंट वाला बंदा तो प्ले ही करेंगे। देखते हैं गाइस इन दोनों बंदों में से कौन डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइस यहाँ पे एट्टी नाइन पॉइंट वाला बंदा डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ फोर्टी थ्री पॉइंट वाले बंदे के डायरेक्ट फोर्टी टू पॉइंट लग जाते हैं। मतलब कि इस बंदे की प्योर सिक्वेंस रही नहीं हो पाई। देखो भाई क्या ही खराब किस्मत थी इस बंदे की, मतलब देख रहे हो भाई। चलो बढ़िया हमारे लिए तो, क्योंकि ये बंदा एलिमिनेट होंगे तभी तो हमारे विनिंग चांसेस पड़ेंगे ना। खैर कोई नहीं, अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं। इस बार गाइस देख सकते हो हमारे पास टू जोकर हैं, लेकिन लेकिन प्योर सिक्वेंस नहीं है। बट प्ले तो हम करेंगे ही, अब जो भी होगा देखा जाएगा। ओके इस बंदे नाइन डिस्कार्ड किया है, हम क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं जे। हमारे पास एट डबल है, चलो एट ही डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि इसको कब तक हम होल्ड करेंगे। और ये बंदा पिक कर लेता है, पिक करना तो था, मुझे लग रहा था पिक करेगा क्योंकि डबल है ना, सेट रेंज भी कर सकता है। और डायमंड टेन देखो ये बंदा डिस्कार्ड कर रहा है, और तो भाई बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी क्योंकि डायमंड टेन निकल चुका है। वैसे अभी ऑप्शन है, डायमंड किंग आ सकता है, डायमंड में फोर आ सकता है, हर्ट में फोर, फोर आ सकता है, हर्ट में सिक्स, हर्ट में नाइन। ऑप्शन तो काफ़ी सारे हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि अगर हर्ट सिक्स आया ना तो उसमें जोकर ऐड हो जाएगा। जोकर के अलावा कोई कार्ड आए ना तो मज़ा है। देखो एट के अकॉर्डिंग डायमंड में एट डिस्कार्ड कर रहा है भाई, और यहाँ पे मेरे पास क्लब में फाइव आया। सो मैं जे ही डिस्कार्ड कर देता हूँ, पता नहीं मुझे समझ नहीं आ रही कार्ड कौन सा डिस्कार्ड करूँ, क्योंकि ये बंदा क्वीन ही पिक कर सकता है, क्वीन हमारे लिए इनवैलिड है और इस बंदे ने एट पिक किया, सो इस वजह से मैंने क्वीन डिस्कार्ड नहीं की, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है एट नाइन टेन जे के साथ ये बंदा सीक्वेंस नहीं कर चुका हो और क्वीन के साथ ये बंदा फाइव कार्ड की ना सीक्वेंस नहीं कर ले, क्योंकि इसको तो एलिमिनेट होने के लिए ओनली इलेवन प्लस पॉइंट लगने चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये अगर इस बंदे ने पॉइंट डाउन कर लेना तो हम, हमें दिक्कत होगी बाद में।
और यहाँ पे 85 पॉइंट वाला बंदा तो पता नहीं क्या ही नशे करके बैठा है, मतलब कि हमको कोई कार्ड डिस्कार्ड करके ही नहीं दे रहा। अब देखो हमारे पास ऊपर से यूजलेस कार्ड आए जा रहे हैं। देखो भाई किंग डिस्कार्ड किया और ये बंदा किंग पिक कर लेता है। अब मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि भाई डिक्लेयर होने वाला है बंदे, क्योंकि बैक टू बैक ओपन ऐसे कार्ड पिक किए जा रहे थे और मुझे लगता था कि ये हम बेट लॉस हो चुके हैं, लेकिन बस देखते जाओ अभी भी क्या होने वाला है, कुछ भी हो सकता कुछ भी अभी भी। और ये बंदा देखो कितना टाइम लगा रहा है, मुझे तो लगता है कि इस बंदे की अभी अभी प्योर सिक्वेंस रेंज हुई है, तभी तो इतना टाइम लगा रहा है ना। ओ भाई डायमंड सिक्स, डायमंड फोर मिल जाए तो भाई मज़ा। ओके नाइन डिस्कार्ड कर रहा है बंदा। और ये देखो क्वीन, लेकिन कोई नहीं गाइस, लकीली हमारे पास जो है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि हमारे पास कार्ड आ सकता है, लेकिन पता नहीं कैसे ही हमारे पास कार्ड आ जाता है। सो इसी के साथ हमारी सीक्वेंस रेंज हो जाती है। सो लेकिन अभी भी हमें ये दिक्कत है कि हमारे पॉइंट देखो ट्वेंटी सिक्स हैं, बंदे ने डिक्लेयर किया तो भाई एलिमिनेट डायरेक्ट, वो भी वन ज़ीरो सिक्स पॉइंट से। बस कैसे भी करके ना बंदा एक टर्न लग जाए, मैं यही सोचा था, दुआ कर रहा था कि भाई हमारी एक टर्न लग जाए और उसके बाद बंदा डिक्लेयर भी करेगा तो कोई दिक्कत है नहीं हमें। और भाई नाइन डिस्कार्ड कर रहा है ये बंदा, भाई कोई वैलिड कार्ड डिस्कार्ड करो ना। नाइन डिस्कार्ड कर रहा है, अगर नाइन डिस्कार्ड करना ही था तो क्लब में करता। कोई नहीं, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं। और यहाँ पे फाइनली गाइस हमारे पास जो है एस आ जाता है। सो इसी के साथ हमारी एक और सेकंड लाइफ रेंज हो जाती है। सो अब हम डिस्कार्ड करेंगे क्लब में टेन, क्योंकि मुझे पता है कि बंदा पिक करेगा और डिक्लेयर भी कर सकता है, क्योंकि इस बंदे ने किंग पिक किया था और आपको ही पता है हमें पॉइंट डाउन करने थे, तो इस वजह से मैं डिस्कार्ड कर देता हूँ। और फाइनली गाइस ये जो बंदा डिक्लेयर आखिरकार कर ही देता है। खैर कोई नहीं, हमारे ओनली फोर पॉइंट ही लगे हैं, लेकिन यहाँ पे जो राइट प्लेयर है ये एलिमिनेट हो चुका है। लेकिन भाई सिक्सटी पॉइंट वाला बंदा देखो ओनली सिक्सटीन पॉइंट से लॉस हुआ है, क्योंकि इसको भी डिक्लेयर करने के लिए सिंगल कार्ड ही चाहिए था। चलो कोई नहीं, अब जो भी होगा देखा जाएगा। Okay again guys card received हो चुके हैं एंड इस बार गाइस इतने ओपी कार्ड हैं कि भाई साहब मैं यहाँ पे सोचा था कि फर्स्ट टर्न में डिक्लेयर हो सकता है क्या, लेकिन नहीं भाई फर्स्ट टर्न में डिक्लेयर मैं कर ही नहीं सकता, कैसे भी करके देखो।
बस एक वैलिड कार्ड और होता ना। खैर कोई नहीं, यहाँ पे मैं सिक्स पिक कर ही लेता हूँ, क्योंकि मुझे ना पॉइंट भी डाउन रखने थे और यहाँ पे भी डिक्लेयर करने के लिए हमको अब वन वैलिड कार्ड चाहिए होगा, इस वजह से हम पिक कर लेते हैं। और ये बंदा देखो किंग पिक कर लेता है। अब या तो ये बंदा सेट नहीं कर रहा होगा या फिर सीक्वेंस, बट कोई नहीं बेटा पिक कर लेता है, एलिमिनेट तो तुझे होना ही पड़ेगा। अगर किंग के अकॉर्डिंग हर्ट में एस आ गया तब भी डिक्लेयर हो सकता है, जे आ गया तब भी। अब देखो ये बंदा डायमंड में जे डिस्कार्ड कर रहा है, खैर कोई नहीं, पिक कर लेते हैं। एंड यहाँ पे सिक्स का सेट रेंज हो जाएगा। सो टू के साथ करते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। और ये बंदे गाइज यहाँ पे इजी एलिमिनेट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे डीलर पर नहीं कैसे बच जाता है, क्योंकि ये बंदा ड्रॉप कर देता है ना, इस वजह से। मतलब कि इस बंदे की किस्मत अच्छी थी। अगर इस बंदे के पास एक प्योर सिक्वेंस आ जाती ना तो ये बंदा एलिमिनेट हो जाता। खैर कोई नहीं। और यहाँ पे ये बंदा हमें स्प्लिट पैक की क्वेस्ट सेंड नहीं करता और हम भी सेंड नहीं करते इसको। सो अब होगा जो भी होगा देखा जाएगा। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास कार्ड देखा जाए काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे first and second life arrange होने के बावजूद भी देखो फोर्टी पॉइंट है हमारे। हमें जो है सिक्सटीन से डाउन पॉइंट रखने हैं। ओके बंदे ने सिक्स डिस्कार्ड किया, सो पिक करेंगे भाई हम तो। एंड यहाँ पे हर्ट जे डिस्कार्ड कर देते हैं और ये बंदा जे पिक कर लेता है। टेन डिस्कार्ड कर रहा है, कोई नहीं, क्लोड ऐसे कार्ड पिक करते हैं। और यहाँ पे भाई हमारे पास भी हर्ट टेन आता है। अब देखो यहाँ पे मैंने गलती कर दी, जे डिस्कार्ड नहीं ना करता तो शायद ये बंदा, अब मैं टेन भी डिस्कार्ड करूँगा तो ये पिक करेगा हंड्रेड वन परसेंट। ओके भाई किंग भी डिस्कार्ड कर रहा है और यहाँ पे मेरे पास सिक्स आ जाता है। अब मेरे पास गाइस ऑप्शन ही नहीं थी मैं कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करूँ, सो मैं टेन यहाँ पे डिस्कार्ड कर ही देता हूँ और ये बंदा पिक कर लेता है और इसी के साथ फाइनली डिक्लेयर भी कर देता है। अब देखो मेरे यहाँ पे इतने पॉइंट डाउन हो चुके थे, मतलब कि ओनली सेवन पॉइंट ही लगते हैं। देखो गाइस इस बंदे के पास प्योर सिक्वेंस तो थी, जे टेन नाइन डबल था इस बंदे के पास। भाई साहब बहुत बड़ी गलती होगी मेरे से गाइस। एंड गाइस हम इस बंदे को स्प्लिट पैक की क्वेस्ट सेंड करते हैं, लेकिन नहीं भाई ये तो इग्नोर ही कर देता है। खैर यहाँ पे नाइन्थ राउंड हो चुका है और यहाँ पे अभी एक और राउंड लगने वाला, बस देखते जाओ। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं। इस पर गाइस देखो हमारे पास ओपन डेस्क से जोकर आ चुका है, तो बंदे को तो ऐसा लग रहा होगा कि इस बंदे के पास काफ़ी ओपी कार्ड है। सो देखते हैं गाइस हम इस बंदे को साथ क्या ही करते हैं। ओके सो हम किंग डिस्कार्ड कर देते हैं क्योंकि हमारा किंग का सेट तो रेंज हो जाएगा, लेकिन हमको फिर भी सीक्वेंस रेंज करनी है कैसे भी करके।
और ये बंदा किंग के अकॉर्डिंग हमको क्वीन डिस्कार्ड करता है, सो हमारी सीक्वेंस रेंज हो जाती है। एंड हम डिस्कार्ड करते हैं स्पेस में एस। ओके चलो बढ़िया, बंदे ने पिक नहीं किया। और ये बंदा इसके अकॉर्डिंग हमको हर्ट में एस डिस्कार्ड करता है। सो इसी के साथ हमारी सेकंड लाइफ भी रेंज हो चुकी है, लेकिन अभी हमको कार्ड चाहिए। सो मैं यहाँ पे डायमंड में एट डिस्कार्ड कर देता हूँ, क्योंकि नाइन और सिक्स मुझे लग रहा था कहीं से बंदे के पास सेवन एट ना हो और नाइन ये बंदा पिक कर सकता है। ओके और भाई बंदा ना काफ़ी ख़तरनाक प्ले करेगा हर्ट एस। देखो अगेन मुझे लगता है इस बंदे के पास डबल थे और मेरे पास यहाँ पे देखो हर्ट में टू आया है। अब मैं यहाँ पे यही सोच रहा था कि मुझे ना टू ही डिस्कार्ड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिक्स आ गया तो सिक्स का सेट रेंज कर लेंगे एंड नाइन आ गया तो नाइन का सेट रेंज हो जाएगा। सो बंदा जो है स्मॉल कार्ड तो नहीं निकालेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। सो मैं काफ़ी सोच समय के ना टू डिस्कार्ड कर ही देता हूँ, क्योंकि अब जो भी होगा देखा जाएगा, या तो ये बंदा पिक करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। और देखो ये बंदा नाइन डिस्कार्ड करता है, सो इसी के साथ गाइस हमारा सेट भी रेंज हो जाता है। लेकिन अभी भी हमको कार्ड चाहिए, वो भी वन वैलिड। यहाँ मैं मैं काफ़ी सोच समय के अपनी तरफ से तो प्ले कर रहा था कि मैं कोई भी ऐसी गलती ना करूँ कि ये बंदा कार्ड पिक कर पाए। सो मैं यहाँ पे क्लब फाइव डिस्कार्ड कर देता हूँ, लेकिन ये बंदा इस बार भी पिक नहीं करता। और देखो अब ये बंदा देखो टू डिस्कार्ड कर रहा है, और यहाँ पे मुझे थोड़ा डाउट भी हो रहा था कि ये बंदा अगर टू डिस्कार्ड कर रहा है ना तो कहीं ऐसा ना हो कि इस बंदे के पास भी मतलब काफ़ी अच्छे कार्ड हैं, मतलब कि ये बस डिक्लेयर करने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा था। क्योंकि इसको एलिमिनेट होने के लिए ओनली फाइव प्लस पॉइंट लगने चाहिए थे, जो कि आराम से लग सकते हैं। और यहाँ पे बस only one valid card discard कर दे बंदा। देखो फाइव डिस्कार्ड कर रहा है भाई साहब, सिक्स नहीं डिस्कार्ड किया। देखो कहीं ऐसा तो नहीं कि सिक्स इस बंदे के पास है। सो फाइव तो पिक नहीं करेंगे, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं। ओके और यहाँ पे हमारे पास यूजलेस हर्ट में एट आता है। अब यहाँ पे फाइव सिक्स, मैं से सोचा हूँ कि मैं सिक्स डिस्कार्ड कर दूँ या फिर फोर। नहीं नहीं इसको फॉलो तो नहीं करेंगे, फोर ही डिस्कार्ड करेंगे, क्योंकि अगर एक गलती की तो ये बंदा डिक्लेयर जरूर कर देगा। ओके डायमंड क्वीन डिस्कार्ड की है, कोई नहीं, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं।
हमको भी ना बस ओनली वन वैलिड कार्ड चाहिए। एमपीएल वालों दे दो वन वैलिड कार्ड, क्या कर रहे हो? ओके, यहाँ पे अगेन डायमंड में फोर, इसी को डिस्कार्ड कर देते हैं। और यहाँ पे ये बंदा अगेन क्लोडेस से कार्ड पिक करता है और इसी के साथ अभी तो नहीं डिक्लेयर हो रहा, लेकिन करने वाला बस। जे डिस्कार्ड किया, कोई नहीं, क्लोडेस से कार्ड पिक करते हैं, थोड़ा सा टाइम लेंगे। एंड यहाँ पे देखो डायमंड एस, भाई इतने घटिया कार्ड आ रहे हैं, मैं क्या ही बोलूँ भाई। एक कार्ड चाहिए सिर्फ एक, वो भी नहीं आ रहा। और फाइनली गाइस ये जो बंदा क्लोडेस से कार्ड पिक करता है और इसी के साथ डिक्लेयर कर देता है। देखो भाई वैसे ये बंदा एलिमेंट हो सकता था। एंड गाइस हम इस बंदे को अगेन स्प्लिट पैक को सेंड करते हैं, लेकिन नहीं भाई ये बंदा तो एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं था। अब होने वाला गाइस फाइनल राउंड, मतलब कि आप भी यहाँ पे ना चौक जाओगे जो फाइनल राउंड में होने वाला है। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं एंड इस बार गाइस देखो हमारे पास first and second life range हो चुकी है, लेकिन टेन देखो ओपन डेक में था, अगर हमारे पास आता ना तो भाई मज़ा ही आ जाता। खैर कोई नहीं, मेरे पास सेवन आ चुका है, सो हम डिस्कार्ड करते हैं। इस बंदे ने टेन तो पिक नहीं किया, सो मैं सोचा हूँ कि यहाँ पे मैं जे डिस्कार्ड कर दूँ, क्योंकि अगर इस बंदे पर टेन हुआ इनवैलिड तो जो डिस्कार्ड करेगा, तो इस चीज़ का हमको एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि हमारी एक और सीक्वेंस रेंज हो जाएगी। लेकिन नहीं भाई ये बंदा तो नाइन पे नाइन डिस्कार्ड किया जा रहा है। कोई नहीं, अगेन क्लोडेस से कार्ड पिक करते हैं। ओके, यहाँ पे हमारे पास हर्ट में टेन आता है, सो हम डिस्कार्ड करेंगे नाइन को, क्योंकि मैं नहीं चाहता ये बंदा जो है ओपन ऐसे कार्ड पिक करे। हम टेन का सेट नहीं कर लेंगे, लेकिन nine sorry heart ten discard नहीं करेंगे इसको। ओके, और ये बंदा सिक्स डिस्कार्ड करता है, सो इसी के साथ हमारा एक और सिक्स का सेट रेंज हो जाता है। सो मैं यहाँ पे एट भी डिस्कार्ड कर देता हूँ, क्योंकि हमको ना बस कैसे भी करके इसको ओपन ऐसे कार्ड पिक करने नहीं देना है। ओके, डायमंड एस डिस्कार्ड किया, सो एस पिक नहीं करेंगे, क्लोड ऐसे कार्ड पिक करते हैं। और यहाँ पे हमारे पास डायमंड में जे आता है, सो इसी को डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे डायमंड में नाइन डबल निकल चुका था, तो जे पिक क्या ही करेगा। ओके, क्लब क्वीन डिस्कार्ड किया है, सो हम करते हैं क्लोड ऐसे कार्ड पिक।
ओके यहाँ पे हमारे पास जो है सिक्स आ चुका गाइज। सो अब हम कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करें। यहाँ पे ना मेरा काफ़ी दिमाग ज़्यादा ख़राब हो चुका था कि मैं अब कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करूँ, क्योंकि इस बंदे ने हर्ट सॉरी कल हुक्म का टेन भी पिक नहीं किया था, टेन भी डिस्कार्ड किया था, और मैं यहाँ पे ना टू ही डिस्कार्ड करता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये बंदा ओपन ऐसे कार्ड पिक करे, लेकिन भाई ये बंदा टू पिक कर लेता है। खैर कोई नहीं, क्लोड ऐसे कार्ड पिक करते हैं। मैं सोचा था कि डिक्लेयर करेगा लेकिन डिक्लेयर तो नहीं हुआ। सो अगेन क्लोड से कार्ड पिक करते हैं और हमारे पास लकीली जो है टेन आ जाता है। सो इसी के साथ हम सेट रही करके थ्री के साथ फाइनली डिक्लेयर कर देते हैं। गाइस अब देखना, हम डिक्लेयर तो करते हैं लेकिन ये बंदा देखो ओनली टू पॉइंट से लॉस होता है भाई। सीरियसली मैं क्या ही बोलूँ भाई साहब, ये सब बंदे के पास भी काफ़ी अच्छे कार्ड थे। खैर कोई नहीं, हम इस बंदे को अगेन करते हैं स्प्लिट पैक की सेंड। सॉरी ये बंदा इस बार सेंड करता है, सो हम इस बार सेलेक्ट कर लेते हैं। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लग गई तो लाइक जरूर कर देना। ओके।